सब्सक्राइब करें हमारा चैनल मौम्मद वेस्ट फ्लोक्स और बेल आइकन पर क्लिक करें लेटिस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए और ये बिल्कुल फ्री है हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू बेक मैं चैनल मौमद वेस्ट फ्लोक्स आज मैं आप लोग को बताऊंगा कि जो कार के स्टीकर्स आते हैं उसका बिजनेस आप लोग कैसे स्टार्ट कर सकते हैं और इसकी मशीन आप लोग को कहां से मिलेगी तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा तक देखिये गा, जैसे कि आप लोग जानता ही होंगे कि लोग आजकल अपनी बाइक्स में और कार्स में ये सब स्टीकर्स लगाना काफी पसंद करते हैं और अगर प्रॉफिट मार्जन की दोस्तों बात करें तो इसमें प्रॉफिट मार्जन काफी जादा होता है उसमें मैं बताऊंगा आप लोग को पहले एक request है अगर आप लोग ने मेरा चैनल अभी तक subscribe नहीं किया है तो नीचे red color का button दिया गया होगा please उसको click करके subscribe करते उसके बाद एक notification bell icon आएगा उसको भी press करते जैसे कि आप लोग देखते होंगे ये सब काम roadside के आसपास चलता रहता है और लोग stickers बना के car में और bikes में ये सब stickers चिपकाते रहते है दोस्तों जरूरी नहीं हर काम machine करें ये creativity के उपर भी depend करता है जितना आपका creative mind होगा उस हिसाब से आप stickers बनाएंगे बढ़े हैं-बढ़े हैं आप लोग Google से भी search करके sticker बना सकते हैं ये आप लोग के उपर depend करता है तो दोस्तों आज मैं इस वीडियो में पूरा इसी topic पर बात करने वाला हूँ तो इस वीडियो को quit मत कीजेगा पूरा end तक देखिएगा मैं आप लोग को step by step बताऊंगा कि इसकी machinery की cost कितने की आती है और अगर आप लोग के पस कोई जगा खाली है तो definitely आप इस काम को start करिए ठीक है? मैं पूरा बताने वाला हूँ जैसे कि आप लोग सामने देख रहे होंगे इस तरीके के stickers लोग अपनी bikes में और अपने cars में लगवाना पसंद करते हैं ये दोस्तों सारा machine का काम होता है थोड़ा सा आप लोग को मेहनत की दरूरत है थोड़ा सा technical काम है ये और इस machine के साथ आप लोग को software में लेगा उसके जरीए से आप लोग ये software में आप लोग कार का sticker बना सकते हैं और कोई technical काम नहीं है ये आप लोग बहुत असानी से सीख सकते हैं जब आप लोग स्टार्ट करेंगे तो आप लोग को खुदी अपने आप पता चलने लगेगा ये काम है कैसे शुरू किया जाता है और ये देखिए ये आप लोग को जो सामने मशीन देख रही है पेपर को कट करती है अभी सामने जो आपके मशीन आ रही है इसको कहते है विनाइल कटिंग मशीन ये सारा काम खुदी से करती है इसमें आप लोग को कुछ भी नहीं करना है उसके बाद ये आप लोग को इतना जो बचेगा वो आप लोग को निकाल लेना है और इसके बाद ये application tape इसमें लगाए जाता है दोस्तों जैसे कि मैं आप लोग को आगे दिखाऊंगा ये देखिए इस तरीके से ये आप लोग इसको निकाल सकते हैं और इसके उपर एक application tape चिपकाए जाता है और ये design दोस्तों बन के तैयार हो जाएगा बहुत असानी से ये काम होता है जब आप लोग करने लगेंगे आप लोग को खुदी समझ में आने लगेगा ये देखिए ये application tape चिपकाए जाता है उसके बाद ये car में लगा दिये जाएगा ये सामने आप लोग के सामने जो design दिख रहा है इस तरीके से आप लोग बहुत से designs बना सकते है ये depend करता ही कि आप लोग को किस तरीके से order मिलता है ये रेखिए ये सारे bubbles निकाल दिये गए है और ये इसको stickers बाहर निकाला जाएगा और इसके बाद ये कार में चिपका दिये जाएगा अब इसको कार के शीशे में चिपका दिये जाएगा कार का शीशा पहले साफ किया जाएगा उसके बाद इसको इसमें चिपका दिये जाएगा जैसे कि आप लोग सामने देख रहे हैं इस तरीके से ये application टेप को बात में हटा दिया जाता है और काफी clear तरीके से ये काम हुआ है जैसे कि आप लोग सामने जो machine देख रही है ये vinyl cutting machine किलाती है इसमें से आप लोग स्टीकर्स बना सकते हैं इस machine से और यहाँ पे आप लोग क तो यहां से contact number भी आप लोग को मिल जाएगा तो contact number लेके आप लोग यहां से directly बात कर सकते हैं और यह जैसे कि आप लोग सामने देख रहे होगे यह 14,000 रुपई की मशीन है और brand है servo single blade cutter पे है यह classification की बात करें और इसका size 40 inches है तो दोस्तों यहां से आप लोग को मिल जाएगा सब कुछ अगर आप लोग चाहते हैं किसी भी टाइप की मशीन लेना तो यहां से आप लोग को मिल जाएगी बैं नीचे करके एक बार आप लोग को दिखा देता हूँ कि यहां पे किस किस टाइप की मशीन है कोई 13,000 की है कोई 14,000 की है कोई 25,000 की है तो depend करता है यह features के उपर अगर features अच्छे होंगे machine के तो उसकी price बढ़ जाती है और इसमें आप लोग किसी भी type का roll इस पे लगा के और यहाँ पे print कर सकते हैं तो इसका यहाँ specification दिया है आप लोग एक बार पर दीजेगा यहाँ पे आप लोग Lex में भी machine purchase कर सकते हैं जैसे कि आप लोग सामने देख रहे हैं 210,000 रुपई की यहाँ पे machine है मगर दोस्तों मैं यही सब को recommend करता हूँ कि अगर आप लोग कोई भी नया काम start करते हैं तो पहले कोई छोटे level से काम start करिए उसके बाद जैसे कि आप लोग का चलने लगता है तो कोई अच्छी machine आप लोग purchase कर सकते हैं यहाँ से आप लोग 13,000 रुपई की कोई भी machine देखके purchase कर लीजे दोस्तों मैं कोई promotional वीडियो नहीं बनाता हूँ ना ही किसी की चीज़ की advertisement करता हूँ मैं आप लोग को सिर्फ एक hint देता हूँ आप लोग को एक knowledge देता हूँ कि आप लोग यहाँ से purchase कर सकते हैं और business ideas मैं लाता रहता हूँ तो दोस्तों आप लोग यहाँ से purchase कर सकते हैं और जैसे कि आप लोग पहले survey करिएगा किस किस टाइप की machines हैं उसके बाद ही आप लोग purchase करिएगा यहाँ से तो मैं आप लोग को एक बार दिखा देता हूँ नीचे यहाँ पे किस किस टाइप की machine मिलने वाली है अब जैसे कि यह contact suppliers का number है आप लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे suppliers का number भी आजाएगा तो यहाँ पे आप लोग को काफी type की machine मिलने वाली है जैसे कि यह देखेएं यह मैं आप लोग को दिखा देता हूँ Zoom कर गए यह देखिए यहाँ पे जूम करके मैं आप लोग को दिखा रहा हूँ यह देखी नमबर दिया गया है आप लोग स्क्रीन शॉट चाहें तो स्क्रीन शॉट भी ले सकते हैं यह अलग अलग टाइप की यह मशीन्स हैं और आप लोग बात कर सकते हैं कंपनी में अगर आप लोग बात करेंगे तो इनके पास और भी आप लोग को मशीन्स मिल जाएगी कर लेते हैं इन स्टीकर्स को बेचा कैसे जाए दोस्तो बेचने के बहुत से तरीके हैं आप किसी एजिंसी से टाइप करके भी स्टीकर्स को सेल कर सकते हैं जैसे कि आप किसी Honda agency में या फिर TBS के agency में जाते हैं एक example दे रहा हूँ आप जाके बात कर सकते हैं कि अगर कोई बाइक में आप से stickers लगवाने आता है तो आप उनको recommend कर सकते हैं कि मेरे पास लगवा लें जो commission होगा वो आप लोग को मिल जाएगा दोस्तो इस तरीके से भी का काम start किया जा सकता है या फिर अगर आपके पास कोई जगा खाली है और आप सोच रहे हैं कोई काम start करना तो दोस्तों यह best काम है profitable काम है यह कम लागत से आप लोग यह काम start कर सकते हैं तो आप लोग हमें comment section में बता सकते हैं कि कौन सा way better रहेगा आप लोग दोनों तरीके से ये काम स्टार्ट कर सकते हैं अपनी कोई शॉप भी खोल सकते हैं या आप जो है कहीं अब डोर टो डोर जाके आप लोग स्टीकर्स का काम स्टार्ट कर सकते हैं आप लोग का अगर एक ग्रोप बन जाएगा इन सब चीजों का तो ये सबसे ज़्यादा दोस्तों बेटर रहता है ये सब काम स्टार्ट करने के लिए और अगर आप लोग चाहें तो ये मशीन परचेस कर सकते हैं यहाँ पर दोस्तों मैंने obviously सब चीज़े यहाँ से आप लोग को बता दी है अगर आप लोग के मन में कोई doubt है तो आप लोग पूछ सकते हैं मैं definitely कोशिश करूँगा उसका reply दे सको और दोस्तों आज के लिए बस इतना ही अपनी family को दिखाएं अपने दोस्तों को दिखाएं ये video आज के लिए बस इतना ही thanks for watching and have a nice day